नमस्कार प्यारे बच्चों, आज हम जानेंगे प्राकृतिक संसाधन जल के बारे में। बच्चों, जल एक महत्वपूर्ण नवीकरणीय प्राकृतिक संसाधन है। नवीकरणीय मतलब रिन्यूएबल, मतलब जो प्राकृतिक रूप से ही हमें दोबारा से मिल जाता है। अब आप बड़ी ही इंटरेस्टिंग जानकारी हासिल करने वाले हैं। भूपृष्ठ का तीन चौथाई भाग जल से ढका हुआ है, इसलिए इसे जल ग्रह कहना उपयुक्त है। मतलब जो हमारी पूरी पृथ्वी है, इसमें तीन चौथाई भाग जल से ढका हुआ है। लगभग तीन दशमलव पाँच अरब वर्ष पहले जीवन आदि महासागरों में ही प्रारंभ हुआ था। मतलब जो पृथ्वी के ऊपर जीवन प्रारंभ हुआ था वो महासागरों से ही प्रारंभ हुआ था और लगभग साढ़े तीन अरब वर्ष पहले। यद्यपि आज भी महासागर पृथ्वी की सतह के दो तिहाई भाग को ढके हुए हैं और विविध प्रकार के पौधों और जंतुओं को मदद करते हैं। पृथ्वी का बहुत बड़ा हिस्सा पानी से ढका हुआ है और आपको याद होगा, इसीलिए पृथ्वी को नीला ग्रह कहते हैं, क्योंकि पानी दूर से देखने में कैसा नजर आता है? नीला। महासागरों का जल लवणीय है और मानवीय उपभोग के लिए उपयुक्त नहीं होता। अलवण जल केवल दो दशमलव सात प्रतिशत है। अब आप देखिए, पूरी पृथ्वी पर लगभग दो तिहाई जल है, परंतु जो अलवण जल है, मतलब जिस जल को हम पीने के लिए या अपनी अन्य गतिविधियों के लिए प्रयोग करते हैं, वो मात्र दो दशमलव सात प्रतिशत है और इसमें से भी सत्तर प्रतिशत भाग बर्फ की चादरों और हिमानियों के रूप में अंटार्कटिका, ग्रीनलैंड और पर्वतीय प्रदेशों में पाया जाता है। मतलब ग्लेशियर्स के रूप में दो दशमलव सात प्रतिशत जल ही उपलब्ध है पूरी पृथ्वी के लोगों के लिए, और उसमें से भी सत्तर प्रतिशत जो जल है वो बर्फ के रूप में है। अपनी स्थिति के अनुसार ये मनुष्य की पहुंच के बाहर है। केवल एक प्रतिशत अलवण जल उपलब्ध है और यह मानव उपभोग के लिए उपयुक्त है। भौम जल नदियों और झीलों के पृष्ठीय जल के रूप में वायुमंडल में जलवाष्प के रूप में पाया जाता है। अब जो जल है वो भौम जल भूमि के अंदर नदियों झीलों के पृष्ठीय जल के रूप में और वायुमंडल में जलवाष्प के रूप में ये जल पाया जाता है। तो है ना इंटरेस्टिंग बात कि पूरी पृथ्वी जिसे हम नीला ग्रह कहते हैं, पानी की वजह से कहते हैं, पानी बहुत अधिक है परंतु प्रयोग करने लायक मात्र एक प्रतिशत ही बचता है। इसीलिए तो हम कहते हैं पानी को बचाओ।
इसलिए हम कहते हैं पानी को बचाओ, क्योंकि अलवणीय जल पृथ्वी का सबसे अधिक मूल्यवान पदार्थ है। पृथ्वी पर जल ना बढ़ाया जा सकता है, ना घटाया जा सकता है, इसकी कुल मात्रा स्थिर रहती है, परंतु मात्रा तो स्थिर रहती है, परंतु हमें कौन से जल को बचाना है? अलवणीय जल, जिसे हम पीने के लिए प्रयोग कर सकते हैं। समुद्र का पानी बढ़ भी जाएगा या बहुत अधिक होगा तो उससे हमें कोई बड़ा अधिक लाभ नहीं होता है। इसकी कुल मात्रा स्थिर रहती है, इसकी प्रचुरता में विविधता प्रतीत होती है, क्योंकि यह वाष्पीकरण, वर्षण और वाह की प्रक्रियाओं द्वारा महासागरों, वायु, भूमि और पुनः महासागरों के चक्रों द्वारा निरंतर गतिशील रहता है। जैसा कि आप जानते हैं, इसे जल चक्र कहते हैं। आपको पता है कि वाष्पीकरण होता रहता है। वाष्पीकरण मतलब समुद्रों से पानी, नदियों से पानी, आपके घरों से पानी क्या होता रहता है? सूर्य के प्रकाश की वजह से यह पानी वाष्पीकृत होके वायुमंडल में चला जाता है, वहाँ संघनित होके बादल बनते हैं और बादल फिर से वर्षा करते हैं और वर्षा से फिर से पानी पृथ्वी पर आ जाता है। तो ये एक चक्कर चलता रहता है, जिसे हम क्या कहते हैं? जल चक्र। मनुष्य जल की बड़ी मात्रा का उपयोग ना केवल पीने और धुलाई के लिए करता है, वरन उत्पादन प्रक्रिया में भी करता है। ये पानी कहाँ कहाँ प्रयोग होता है? सिर्फ पीने के लिए या अन्य धुलाई वगैरह के कार्यों के लिए नहीं, बल्कि निर्माण कार्यों के लिए भी, उत्पादन कार्यों के लिए भी। जल कृषि, उद्योग, बांधों के जलाशयों के माध्यम से विद्युत उत्पादन करने में भी प्रयोग होता है। यहाँ पर आप जल के प्रयोगों के बारे में जान रहे हैं। जल स्रोतों के सूखने तथा जल प्रदूषण के कारण अलवणीय जल की आपूर्ति में की कमी के मुख्य कारक क्या हैं? बढ़ती जनसंख्या, भोजन और नकदी फसलों की बढ़ती मांग, बढ़ता नगरीकरण और बेहतर होता जीवन स्तर। इन सब की वजह से जल स्रोत सूख रहे हैं या फिर प्रदूषण बढ़ रहा है। तो क्या कारण है जिनकी वजह से पानी के स्रोतों को नुकसान हो रहा है? बढ़ती जनसंख्या, भोजन और नकदी फसलों की बढ़ती मांग, बढ़ता नगरीकरण मतलब शहर बसाए जा रहे हैं, और बेहतर होता जीवन स्तर। जहाँ पे जितने अधिक लोग होते हैं वहाँ पे प्रदूषण भी उतना अधिक होता है और वो प्रदूषण अंत में नद, नदियों में मिल रहा है, मतलब जल स्रोतों को खराब कर रहा है। बच्चों, जल उपलब्धता की एक बहुत बड़ी समस्या विश्व के सामने है। किसी ने कहा भी था कि अगर कभी तीसरा विश्व युद्ध हुआ तो वो पानी को लेके होगा, क्योंकि पानी की कमी की न्यूज़ आप आए दिनों अखबारों में देखते हैं, टीवी में देखते हैं। विश्व के कई प्रदेशों में जल की कमी है और इनमें मुख्यतः अफ्रीका, पश्चिमी एशिया, दक्षिणी एशिया, पश्चिमी संयुक्त राज्य अमेरिका के भाग, उत्तर पश्चिमी मैक्सिको, दक्षिण अमेरिका के भाग और संपूर्ण ऑस्ट्रेलिया अलवणीय जल की आपूर्ति की कमी का सामना कर रहे हैं।
ये देश ऐसे जलवायु प्रदेशों में स्थित हैं जहाँ अक्सर सूखा पड़ा पड़ता है, उनमें जलाभाव की अधिक समस्या बनी रहती है। इस प्रकार जल का अभाव मौसमी और वार्षिक वर्षण में विविधता के परिणाम स्वरूप हो सकता है अथवा अति उपयोग और जल स्रोतों के संदूषण के कारण भी जल का अभाव हो सकता है। अब जल में जो कमी आई है इसके कारण यहाँ पे बताए गए हैं, एक तो मौसमी और वार्षिक वर्षण में विविधता इसका कारण हो सकता है। इसके अलावा उपयोग किस तरह से किया जाता है ये भी एक महत्वपूर्ण कारण है। अब जल संसाधनों का संरक्षण कैसे हो इसके बारे में हम पढ़ेंगे। जो मैंने आपको समस्या बताई ना इन प्रदेशों में, हमारे भारत में भी अनेक जगहों पे आप देखते होंगे टैंकरों से पानी पहुंचाया जा रहा है या फिर पानी की कमी आ गई है, कई कई दिनों तक पानी नहीं आता। आप न्यूज़पेपर उठाएंगे तो आपको दो चार न्यूज़ पानी की कमी को लेके जरूर मिलेंगे। तो ये समस्या धीरे धीरे बढ़ती चली जा रही है, इसके बारे में अभी से सोचना होगा। जल संसाधनों का संरक्षण, यहाँ पर एक चित्र भी दिया गया है, आप देखिए। अब ये इसमें जल है जो प्रदूषित कर दिया गया है। यमुना नदी वाहित मल औद्योगिक बहिस्राव और कचरे के कारण प्रदूषित हो रही है। अब जो उद्योगों का जो कचरा वगैरह निकलता है वो बह के इसमें मिलता है, तो अब ये पानी यूज़ करने के लायक तो नहीं बचा, ना तो इससे हम सिंचाई कर पाएंगे, ना इसको पीने के लिए प्रयोग कर पाएंगे, ना इसको पशु पी पाएंगे। तो अब ये पानी एक किस्म से वेस्ट हो गया। कौन सा पानी वेस्ट हो गया? जो पहले ही एक प्रतिशत है। जल के विश्व में शुद्ध और पर्याप्त जल स्रोतों तक पहुंचना एक बड़ी समस्या बन गई है। इस क्षीण होते संसाधन के संरक्षण के लिए कदम उठाने चाहिए। यद्यपि जल क्या है? नवीकरणीय संसाधन। नवीकरणीय मतलब रिन्यूएबल। आप एक बार यूज कर लेंगे तो दोबारा भी इसको यूज कर सकते हैं, परंतु इसका अति उपयोग और प्रदूषण इसे प्रयोग के लिए अनुपयुक्त बना देते हैं। मतलब पानी तो रहेगा, परंतु अगर पानी वो प्रदूषित होगा, अशुद्ध होगा, तो हमारे प्रयोग में नहीं आता। अशोधित या आंशिक रूप से शोधित वाहित मल, कृषि रसायनों का विसर्जन, जल निकायों में औद्योगिक बहिस्राव जल के प्रमुख संदूषक हैं। कारखानों से निकला गंदा पानी, मनुष्यों द्वारा अपनी प्रक्रियाओं द्वारा किया गया गंदा पानी, ये सारे क्या करते हैं? पानी को प्रदूषित करते हैं। इनमें शामिल नाइट्रेट धातुएं पीड़कनाशी जल को प्रदूषित करते हैं। इनमें से अधिकांश रसायन अजैव निम्नीकरण होने के कारण जल द्वारा मानव शरीर में पहुंच जाते हैं। नुकसान ये होता है। इन प्रदूषकों को जल निकायों में छोड़ने से पूर्व वही स्रावों को उपयुक्त विधि से शोधित करके जल प्रदूषण नियंत्रित किया जा सकता है। कुछ शोधक लगाए गए हैं कई जगहों पे, कई फैक्ट्री वालों ने लगाए होते हैं। वो पहले पानी को उन शोधकों में डालते हैं, वहां से पानी को थोड़ा साफ करके उसकी क्वालिटी को थोड़ा इंप्रूव करके उस पानी का प्रयोग सिंचाई के लिए कर लेते हैं या अन्य कार्यों के लिए कर लेते हैं। तो इससे भी पानी प्रदूषण को नियंत्रित किया जा सकता है।
वन और अन्य वनस्पति आवरण धरातलीय प्रवाह को मंद करते हैं। मतलब वन और वनस्पति आवरण जितने ज़्यादा होंगे वो भी भूमिगत जल को पुनः पूरित करने में मदद करेंगे। जल संग्रहण पृष्ठीय प्रवाह को बचाने की दूसरी विधि है। जल रिसाव को कम करने के लिए खेतों को सिंचित करने वाली नहरों को ठीक से पक्का करना चाहिए। यस, ये भी सही है कि नहरों से अगर पानी ज़मीन में जाता रहेगा तो क्या होगा, पानी जिस मकसद के लिए हम प्रयोग करना चाहते हैं वो नहीं होगा और पानी की वेस्टेज होगी। रिसाव और वाष्पीकरण से होने वाली जल क्षति को रोकने के लिए क्षेत्र की स्प्रिंकलरों से सिंचाई करना अति प्रभावी विधि है। यहाँ पे आप देखिए, पानी को सीधे तौर पे ना छोड़ के ये स्प्रिंकलर्स के माध्यम से सिंचाई हो रही है, इससे भी पानी की काफ़ी बचत होती है। वाष्पीकरण की अधिक दर वाले शुष्क प्रदेशों में सिंचाई की ड्रिप अथवा टपकन विधि बहुत उपयोगी है। टपकन विधि के द्वारा भी बहुत ही कामयाब तरीके से हम सिंचाई कर सकते हैं और पानी को बचा सकते हैं। सिंचाई की इन विधियों को अपनाकर हम बहुमूल्य जल संसाधन को बचा सकते हैं। तो बच्चों, जल एक महत्वपूर्ण प्राकृतिक संसाधन है जिसको किस तरह के खतरे हैं और किस तरह से बचाया जा सकता है, ये हमने विस्तार से पढ़ा। कार्यपत्र को हल करिएगा। जय हिंद, जय हिमाचल।